अब बात है जैकेट तो बड़ी अच्छी लग रही है आपकी कितना है मसका लगा लो साड़ी ना दिलाने वाला में जैकेटी अच्छी लग रही है शकल तो वहीं लंगूरो जैसी मुझे न थोड़े से पैसे कुछ न कहो क्या मतलब कुछ भी न कहो कि अब आपको कहना और किसको कहना है क्या कहना है पर आप तो सुनते ही नहीं हों क्या सुनना है अरे मैंने मेक अप खरीदने मुझको पता है देखो मैं तूडेल लग रही हूं सब को पता है देख मैं मेरा दिमाग कर आप दो करमत फॉन रख दया तुमें क्या हुआ है अरे बड़ी टेंशन है यार जिंदिगी में सुबह सुबह उटके ने पूजा किया करो कहते हैं अगर पूजा करते हैं तो बड़ी बलाई वी तल जाती है अच्छा तुमारे घरवालों नो बह अगर में पती पतनी कठे नी रह सकते हैं अरे सुरग है यार वो तुम बहुत समझदार हो ना तो बताव इतने और उतने कितने होते हैं अच्छा बता ना जब में आपको बोलते हुआ कि मुझे वहां से वह दे दू मुझे वह क्यों नहीं देती हुआ चोड़ो यह बताओ जब ऑफिस से मुझे फोन करके बोलते हैं तो मेरे लिए बना दीना वो क्या हुआ था इस अजना मेरे कोई अंग्रेज मिला वह अपनी कि आपने की मेरी की ना लेकिन मने उसकी तरह नहीं करी मैंने अपने तरीके से करी कैसे मैंने भी कह दिया उसको मैं क्या मेरी बहु ऐसी है मौका मिल जाया पूरे गाउं को बेच काये अगर मुझे कभी कुछ हो जाए ना तो मेरा दिमाग डिमेट कर देना देखो मैं तुमसे कोई वादा तो नहीं कर रहा हूँ हाँ पर अगर जरा सा भी निकला तो जरूर कर दूँगा किया कितनी छोटी सोच है तुमारी कियों तुमने अपने पापा से मेरे पीट पीछे क्या कहा कि मैं फेस्बुक पे लड़कियों के नाम से प्रोफाइल बना के लड़कियों से नंबर मंगता हूं कि वरए जी अरे इतने हिम्मत थी तो ये बात आकर मेरे मुझ पर कहती तुम फेस्बुक पर आई री तुम फेस्बुक पर आई तुम फेस्बुक पर क्या हुआ जरा उटके बदाम की पुकॉणिया बना दो मेरी मम्मे पपा आ रहे है बस यार बहुत हो गया ये क्या कर रहे हो तुम्हें दिख नहीं रहा है मैं फासी लगा रहा हूँ पर? परवर कुछ नहीं यार ये भी कोई जिन्दगी है मैं अब जीना ही नहीं चाहता हूँ लेकिन? लेकिन वेकिन कुछ नहीं है बरदाश्ट की भी एक हद होती है आज बहुत खतम हो चुकी है तुम बहुत बड़े बेवकूफ हो हाँ ठीक है मैं हूँ बेवकूफ अरे फास ही तुम किसी और चीज़ पर खड़ो के लगा लो इस टेबल पर मुझे मम्मी पापा के लिए नाश्टा लगाना है क्योड़े सुनो एक ग्रास पाने लाना क्या? ग्रास लगी है नहीं गलाच एक कर रहा है कहीं लीक तो नहीं हो रहा क्योड़े